तो दोस्तो हमने सारे कमांड्स तक्रीबन कौर की जो हमें चाहिए होती है कि कोई भी हाउस मेप हम बनाते हैं तो सारे कमांड्स हमने कौर करते हैं अब हम एक चोटा सा एक गर बना देते हैं तो उसमें फार एक्जामपल मैंने दो रूम बनाने हैं एक किचन और साथ में एक लाउंच और कारपोर्ट बनाना है तो जो कमांड्स हमने डिसकस किए हैं अपनी लेक्चर्स में वही कमांड्स हम यूज़ करेंगे कोई और कमांड्स उसमें नहीं यूज़ होगा बाकि जो अटुकेड में और कमांड्स होते हैं यहां पर बहुत ज्यादा कमांड्स है तो वह हम विद पेसिज अफ टाइम हम मुखतलिफ लेक्चर्स में उसको डिसकस करेंगे उसके लिए हम एक अलग लेक्चर बुक करेंगे तो यहां हम अभी स्टार्ट करते हैं एक गर चोटा सा तो लाइन कमांड्स में ले रहा हूं पर एक्जमपल मैंने एक रूम बनाना है 12 फिट वाइ 14 फिट का अभी यह रूम बन गया है अभी हमने इसकी वाल्स बनानी है तो आफसेट कमांड वाल्स की जो दिखनेस होते है पाकिसान और इंडिया में ज्याएतर 9 इंचिस की दिवार यूज होती है तो मैं 9 इंचिस की दिवार बना दूंगा अब यह इसको हम टच करेंगे इसको हम मिलाएंगे इन दोनों लाइन्स को तो फिलिट कमांड फिलिट कमांड हमने डिसकस किया था या भी इसका रेडियस लगा हुआ था इसलिए जीरू किया अब मैंने तो यह एक बेड्रूम बन गया अब मैंने सेम इट इस दूसरा बेड्रूम बना है तो हम इसी बेड्रूम के कॉपी ले लेंगे यहां से हम इसको क्लिक करके यहां पर एक मूव कर लेंगे क्योंकि यह स्पेस बच रहा था फिलिट कमांड आप देख सकते हो यह दूरूम बन गए अब इसके साथ मैंने बात बनानी है फाइब फिट की में एक बात बना रहा हुए आप में अफसेट कमांड लिया है इसकी मैं भी दिवार बना दूंगा नैइन इंचिस का अफसेट कमांड की तुरू फिलिट कमांड इसको मैं अब यह पार्ट में नहाटाना है यह लाएं टी आर ट्रिम कमांड डबल एंटर अब देख सकते हो इसके बाद यहाँ भी मैं एक कड़की बनाऊंगा तो फॉर फिट शेक्स इंचिस अफसेट में ले रहा हूँ इसको मैं एक्स्टेंड करूंगा इस कमांड टक और इसकी मैं वाल बना दूंगा फिलिट यह ट्रेंड कर दिया मैंने यह भी तो आप देख सकते हो यह एक बाद रूम बन गया अब इस साइड पर भी मैंने दूसरे रूम में भी बनाना है बाद रूम तो इसको मैं मेरर करूंगा फिलिट कमांड अब देख सकते हैं यह बाद रूम बन गए अब यहां पर मैंने एक किड़की बनानी है लैन कमांड किड़की हम डबल लैन लगाएंगे अफसेट कमांड मैंने लिया किड़की को हम इस तरह शो करते हैं आर्किटेक्चर ड्राइंज में अब सेम यह किड़की में मेरर करूंगा यहां पर यह तोड़ा इसको मूफ करूंगे तो यह किड़की बन गई यह ओपन टुसकाई यह जगा होगी अब यहां पर भी मेने दिवार बनाना है अब सेट नाइन इंचीज लैन कमांड मैंने लिया पहले इसको मैं ट्रिम करूंगा यह जगा ओपन आ जाएगी अब यहां मेने दर्वाजी लगाने है लाइन कमांड दर्वाजी की जो साइज होती है त्री फिट सेक्स इंचीज होती है इसका हम अफसेट लेंगे त्री फिट सेक्स इंचीज इसको हम ट्रिम करेंगे circle command यहां से हम circle ले लेंगे यह जगा हम trim करेंगे अब देख सकते हैं यह एक door बन गए इसको अब दूसरी room में भी हमने door बनाना है हम इसको mirror करेंगे TR यह पिर मुख्तलिफ tricks होते हैं जो आपने use करने होते हैं अपने असानी के लिए अब यहां पर भी मैंने बातरूम बनाना है sorry door बनाना है बातरूम का तो यहां पर 30 inches का 2 feet 6 inches का नार्मली डोर आता है sorry circle ले लेंगे अफसेट ले लेंगे 30 का इस तरह आप bedroom का दरवाजा बने ड्रिम करेंगे इसको circle तो आप देख सकते हैं यह bathroom का दरवाजा बन गया अब इसको हमने यहां पर mirror करना है trim command यह extra lines हम निकालने नहीं तो आप देख सकते हो दो bedrooms without edge bath अब हमने kitchen बनाना है और साथ में एक lounge living room बनाना है यहां से हमने अफसेट लोंगा मैं देख लूँ कितना है यहां पे land fit यहां से मैं तक्रीबन चेंज चोल रहा हूँ यहां मैं 12 फेट का अपसेट ले रहा हूँ kitchen बनाने के लिए इस line को मैं extend कर दूँगा extra line trim करूँगा यह line में extend करूँगा यह दी वार बना रहा हूँ है दी वार बन गया यह fillet command fillet again fillet यह मैं corners मिला रहा हूँ PR double enter extra line trim कर दी तो आप जेख सकते हैं यह kitchen बन गया अब मैंने इसमें living room बनानी है तो for example मैं यहां से यह line में के यह living room बना रहा हूँ यह line में extend कर दूँगा यह दी वार trim trim 9 inches fillet trim तो यह living room भी बन गया kitchen भी बन गया अभी kitchen का दर्वाजा हम लगाएंगे तो यह वाला दर्वाजा जो हमने already बना इसको copy करेंगे इसको हम rotate कर सकते हैं rotate किया उसके बाद हम इसको mirror करेंगे इसके बाद हम इसको move करके यहाँ पर लगा जेंगे इसको हमने trim करना है अभी extra lines को TR double enter मैंने यहाँ पर kitchen का लिए एक window बनानी है offset लोंगा for example मैंने 5 feet की window बनानी है तो 2 feet 6 inches का offset इदर एक side पर ले लोंगा और 2 feet 6 inches का दूसरे side पर यह जो lines हमने लेगाई है इसको हम copy करेंगे co enter copy इसको हम extend कर देंगे ex command के through यहाँ पर मैंने अभी launch के लिए एक रिकी बनानी है for example मैं यह 6 feet बना रहा हूं तो 3 feet offset लोंगा मैं दोनों side पर मैं offset लेके extra line पर trim करूंगा tr double enter और यहाँ इड़की तो यह living room की इड़की भी बन गई अब यहाँ पर मैंने एक lobby बनानी है entrance lobby for example 6 feet की मैं एक side से बना रहा हूं यह line दो line दे तो इसको make कर देते हैं एक line command लेके यह divar बन गई extra line trim करेंगे offset 9 inches दूसे side से for example मैं 5 feet ले रहा हूं 9 inches जिसका divar बनाऊंगा offset की through fill it command corners को बला दूंगा तो अब यह एक lobby बन गए इसको मैं बढ़ा देता हूं changes extend command यह मैं extend करता हूं lobby इसको मैं trim कर देता हूं extra lines अब दर्वाजा for example मैंने यहां से लगाना है offset मैंने अभी for example 4 feet का दर्वाजा लगाना है to 24 एक side से offset लूंगा 24 दूसरे side से circle command देख सकते हैं यह entrance door भी बन गया अभी मैंने यहां पर steps बनाने for example मैं यहां पर steps बना रहा हूं यहां आफसेट लूंगा 11 इंचीज 3 steps मैंने बनाए fillet तो यह steps भी बन गए अब यहां पर मैंने एक drying room बना ली है for example मैं चोदर fit का offset लेता हूं यहां पर इस line से दिवार बनायते हैं तो 9 इंचीज के offset command की तुरू fillet command extra line trim कर देते हैं trim command की तुरू यहां पर मैं एक bathroom बना देता हूं 5 feet का fillet command आप देख सकते हैं दोस्तों ज्यादा से ज्यादा साथ 8 command यूज़ हो रहे हैं उसको ही हम revise कर रहे हैं जो commands हमने सीखी है वही commands 7-8 commands है ज्यादा नहीं है उसकी तुरू हम map बनाते हैं यह bathroom भी बन गया drawing room के लिए हम दर्वाजा बना देते हैं वही यह दर्वाजा जो हमने copy किया था इसको ही हम use कर देते हैं move command यहाँ पर मैं एक window बना लेता हूं यह वाली window ही हम copy कर लेते हैं बातरूम के लिए दर्वाजा बनाते हैं तो already हमने बने इसकी copy ले लेंगे mirror कर लेंगे tr double enter यह बातरूम का दर्वाजा भी बन गया और drawing room का click की और दर्वाजी भी बन गया यहाँ भी हम strip लगा देते हैं for example में यहाँ से इस तरह offset आप 12 की में strip बन गयते हूं fill it अब यह जो जगा बच गई इसको हम car porch के लिए use कर सकते हैं इसको हम dash lines में convert करेंगे और यह car porch की लिए आ जाएगा अब हम इसमें texting करते हैं T इसकी shortcut की है हमने already discuss किया है यहाँ पर हम लेकेंगे bedroom इसकी size में for example 8 लग कराऊ ओके इसको हम तोड़ा adjust कर देंगे उसके बाद दूसरा bedroom है पिर copy यहाँ भी bathroom है ED आप editing करेंगे इसमें ED इसकी shortcut की है इसको आप click करोगे यहाँ पर लिकोगे बात इसके बाद copy यहाँ पर भी बात है यह living room है move इसको तोड़ा adjust कर देंगे copy यहाँ पर किचन है इसको कॉपी ले लेंगे यहाँ पर ड्राइंग रूम ED कमांड की तरू हम editing करते हैं इसके बाद बात है यहाँ बात की copy उटा लेंगे यहाँ पर यह car porch है car porch लिक देंगे lobby भी बनी है हमारे पास lobby अब यहाँ dimensions लगा देते हैं तो यह dimension command ले लेंगे अच्छा आप dimensions आप देख सकते हो इसकी text बहुत ज्यादा है तो आप यहाँ से भी इसको edit कर सकते हो यहाँ से भी कर सकते हो लेकिन इसको मैं dimensions में दुबार जाता हो modify primary units sorry text text में यहाँ पी आके मैं इसको कम कर रहा हूँ for me add कर रहा हूँ set current yes close okay set current close मैं दुबार dimensions command अब देख सकते हैं इसका size okay हो गया ही में dimensions लगा रहा हूँ आप देख सकते हैं दोस्तों यह अभी तोड़ी टेक्स्ट में चुप रही है तो आप इसको move कर ले तो दोस्तों यह एक गर हमने बना दिया तो अभी हमने इसी गर की 3D बनानी है sketch up अगला जो हमारा topic होगा वो sketch up में होगा इसी ही ड्राइंग को हम sketch up में save करेंगे import करेंगे और वहां उसकी 3D बनाएंगे तो आपने next lecture भी miss नहीं करना उनकी अगली lecture से हम Google sketch up स्टार्ट करेंगे नहीं बहुत बहुत ख्याद रखेगा अल्ला हाफिस